मूचो परताव आखो पर काला चश्मा सिर पर टोपी और घोड़े की सवारी जब भी याद आती है तो बिहार के एक बाहु बली नेता और विधायक जिनका नाम अनंत सिंग है उनका चेहरा सभी के सामने आ जाता है आप समझ रहे होंगे कि हम बात करने जा रहे हैं खुद अनंत सिंग की लेकिन ऐसा बिलकुल नहीं है दरसल हम उनकी नहीं बलकि उनके घोड़े की बात आज इस वीडियो में करने जा रहे हैं जो उनका बड़ा ही लाड़ला है मोकामा के लोगों का बार-बार भरोसा जीतने वाले इस विधायक का घोड़ा भी उनसे कुछ कम नहीं है जो कारनामा उनके घोड़े ने कर दिखाया है उससे समझा जा सकता है दरसल बहार के मोकामा से राष्ट्य जनतादल के बाहुबल विधायक अनन्द सिंग के घोड़े ने राज जस्तरिय घोड़ा रेस प्रतियोगिता में अपना पर्चम लहराया है जानाबाद के प्रखंड के बढ़ोना हाई स्कूल में आयोजित गुरदोर प्रतियोगिता में अनन्द सिंग का घोड़ा लाडला भी शामिल हुआ और विजेता बन कर लोटा तीन राउंड के इस प्रतियोगिता में विधायक के गोडे ने प्रथम स्थान हासिल किया, लाडला गोडे पर इसमाईल खान सवार थे, प्रतियोगिता में दूसरे स्थान पर बिहार केशरी और अनंद सिंग के भाई विबेका पहलवान का गोडा बागी रहा, जिसकी सवार शंभू यादव ने की, वहीं तीसरे स्थान पर एक साथ तीन घोडे पहुँचे जिसमें पहला घोडा महुआ के रहने बाले शकल राय का था, दूसरा घोडा पटना के रहने बाले रुदल गोब का था, जबके तीसरा घोडा गया के रहने बाले वबलू मुखिया का था, सभी वीजेताओं को ट्रोफी और इनाम देकर सम्मानित किया गया जहनबाद में पहली बार आयोजित हुई इस रेस प्रतियोगिता में देखने के लिए भारी संख्या में लोगों का जोटान भी हुआ था दूर दराज से क्षेत्रों से भी लोग इस प्रतियोगिता को देखने के लिए पहुँचे थे पूरा मैदान दर्शकों से खचा खच भड़ा हुगा था लोगों के लिए ये आयोजन बेहत खास था इसलिए कई लोग इस घुर्दोर प्रतियोगिता देखने के लिए आसपास के पेड़ों पर भी चड़े हुए थे इस प्रतियोगिता में पटना के अलावा मुकामा, गया, नलंदा, छपरा, डेहरी, औनसोन, आरा से भी घोड़े आय हुए थे प्रतियोगिता का आयोजन स्थानिये लोगों के द्वारा किया गया था, जिसमें कई समाज से भी शामिल हुए बता दें कि अनन सिंग को हाथी घोड़ा और गाय पालने का काफी शौक है उनके बारे में प्रचलित है कि उन्होंने सोनपूर पशुमेले से एक बार आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रशाद यादव का घोड़ा खरीड कर काफी सुर्खिया बटोरी थी अनन सिंग को घोड़े की सवारी बेहत पसंद है उनकी अकसर घोड़े की सवारी करते हुए तस्वीरे भी आती हैं और जब भी अनन सिंग अपने घर से निकलते हैं तो घोड़े के बगगी के साथ ही निकलते हैं हलाकि फिलाल उनके घोडे ने वो कारनामा कर दिखाया है जिसके चर्चा चारों तरफ हो रही है। जहनबाद में आवजीत घुरदौर प्रतियोगिता में अनन्सिंग के घोड़े ने प्रथम स्थान हासिल किया जबकि विवेका पहलवान का घोड़ा दूसरे स्थान पर रहा। इसके बाद सभी विजेताओं को ट्रॉफी देकर सम्मानित भी किया गया और अनन्सिंग का घोड़ा जो लाड़ला है। उसे भी सम्मान प्रस्तूत किया गया। आप बढ़े रहें लाइप सिटीज के साथ। यदि आप ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजे ताके हम आपको खबरों से अपड़ीट रख सकें।